ऑफ कोर्स कि साइंस में मेहनत लगती है, पर साइंस बहुत मज़ेदार भी है। साइंस करने का एक अलग मज़ा है और वो मज़ा ही है जो हमको साइंस में आगे बढ़ाता है। तो इस सीरीज़ के अंदर हम ऐसी बहुत मज़ेदार बातें करेंगे जो हमारे इर्द गिर्द है, वो पैटर्न देखेंगे जो हम आसपास आपको कहीं पर भी देखते हुए, आप कहीं से भी गुजर रहे होगे और आप उसी चीज़ को अपन साइंस की नज़र से देखने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे ही मैं और मेरे एक मित्र हैं जो बायो पक्षियों के और रेप्टाइल्स के एक्सपर्ट हैं, शरद पुरोहित जी। हम लोग एक जगह से गुजर रहे थे तो हमने एक नज़ारा देखा। वो ये नज़ारा नहीं था, वो ये नज़ारा था। पर इन दोनों नज़ारे में आप देख सकते हो कि एक पर्टिकुलर समानता, एक सिमिलरिटी देखने को मिलती है। पहले इस पर आता हूँ मैं। कैम्बेल बायोलॉजी एक बड़ी अच्छी किताब है जिसमें से मैंने ये ली है, आप सबको पढ़नी चाहिए। इसके अंदर ऐसा हो रहा है कि ये एक अफ्रीकन बफेलो है, जब ये ग्रासलैंड्स में आगे बढ़ता है तो वहाँ से कीड़े बाहर आते हैं जिनको ऊपर से बगुले बैठे खा लेते हैं। ये Cattle Egret है और Cattle Egret का और कीड़ों का एक रिश्ता है, ये उसको खा जाएंगे, उसके शिकारी हैं, प्लस और माइनस प्रीडेटर वाला। ऐसे कैसे जो आ, <clears throat> बगुले का यानी Cattle Egret का और अगर हम करें बफेलो का रिश्ता क्या है, तो इसको तो फ़ायदा हो रहा है, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, मे बी जस्ट थोड़ी कंपनी पसंद हो, तो ऐसे रिश्ते को अपन बायोलॉजी में बोलते हैं कि इसको प्लस और इसको जीरो, तो ऐसे रिश्ते को बोलते हैं commensalism. फिर कीड़ों का और बफेलो का अगर रिश्ता देखें तो बफेलो तो अपनी घास खा रही है, उसका कोई इंटेंशन नहीं है कीड़ों को नुकसान पहुंचाने का, पर प्रॉब्लम यह है कि जब वो घास खाती है तो कीड़ों को बाहर आना पड़ता है, फिर बगुले उसको खा जाते हैं। तो इसमें अनजाने में वो नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो इसको बोलते हैं जीरो और माइनस यानी ammensalism. तो ammensalism, commensalism, predation सब देखने को मिल रहा है। लेकिन अब बात क्या है कि जब समय बदला, अब ये तो कहीं अफ्रीका के सवाना ग्रासलैंड्स की बात है, अब हम हमारे आसपास के गांव में जाते हैं, तो जब समय बदला और हमने एग्रीकल्चर शुरू किया और हल हल से मतलब खेत को जोतना शुरू किया, तो इस चिड़िया ने देखा कि बफेलोज के साथ तो एसोसिएटेड है ही है, लेकिन बफेलो से बड़े साइज की एक आ, मशीन के साथ खुद को जोड़ लिया। और ये बड़ी मिरेकुलस बात है, इस तरह की इसने बनावट करी कि उसने सोचा, इस तरह से उसने खुद को बदला कि जहां पर एक बफेलो आगे चल रही थी और कीड़े बाहर आ रहे थे, तो इसने देखा कि इस मशीन के चलने से भी मिट्टी की खुदाई होती है, मिट्टी उड़ती है और बहुत सारे कीड़े बाहर आते हैं, और इस वजह से वो पूरा फ्लॉक इस पर मंडराने लगा। और बल्कि एक बड़े साइज का फ्लॉक, ज़्यादा बड़ा फ्लॉक है, ज़्यादा डेंस फ्लॉक इसके चारों तरफ आने लगा। इस तरह से जब कोई पक्षी कोई चीज़ सीखता है, कोई जानवर सीखता है, तो उसको Assosiative Learning में डालते हैं। एक तो ऐसी लर्निंग होती है जो पैदाइशी होती है, जिसमें लर्निंग नहीं है, वो एक फिक्स एक्शन पैटर्न है। जैसे मकड़ी जाला बुनती है तो उसको बुनने का डिज़ाइन फिक्स है उसके अंदर, उसके जीन्स में है, उसके अंदर है वो बात, हम कहते हैं वो बॉर्न वेब डिज़ाइनर्स हैं। लेकिन जब आप कोई चीज़ एक्सपीरियंस से सीखते हो, अनुभव से सीखते हो, तो Assosiative Learning है। इसने अपने अनुभव से सीखा है कि हर, हर मौसम में किस समय ये इस तरह से जब <clears throat> अपने खेतों की बुआई करेंगे उसके पहले उसको जोतेंगे, तब वो सब उसके आसपास आ जाती है और टाइम भी करती है, अपने ब्रीडिंग सीजन को अपने बच्चों को भी खिलाती है उस समय पे, और यहाँ से बहुत सारे चीज़ों को ये लेकर जाती है। और पास में और भी बर्ड्स जैसे ये मैना है। तो आप देखो लाइफ रास्ता कैसे चेंज करती है, लाइफ कैसे अडेप्ट करती है, अनुकूलन कैसे होता है, कैसे हर जीव के अंदर ये क्षमता है कि वो नए नए रिश्ते बना सकता है अपने सर्वाइवल के लिए। तो जैसे जुरासिक पार्क में डायलॉग था लाइफ फाइंड्स अ वे, जीवन अपना रास्ता ढूंढ ही लेता है, सॉर्ट ऑफ ऐसा। और क्या पता पास्ट में जब बड़े बड़े डायनासॉर्स चलते होंगे तो भी बहुत बड़ी मशीन्स के साथ भी कोई छोटे डायनासॉर्स या उस समय की जो भी एवियन एंसेस्टर्स साथ साथ रहते होंगे और वो भी ऐसे ही चलते होंगे। इंटरेस्टिंगली बर्ड्स डायनासॉर्स ही हैं जो बच गए हैं आज। अब एक और सवाल इसमें यह भी पैदा होता है कि जब ये कैटल चलती है तब तो कोई पॉल्यूशन की दिक्कत नहीं है, लेकिन अभी इसके अंदर इस बर्ड को जो फेस करना पड़ रहा है वो बहुत ज़्यादा मिट्टी है, बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं। अब इसका क्या असर आएगा इनकी हेल्थ पर और ये फिर कैसे इवॉल्व करेगी, ये एक सवाल बनता है। अगेन वो किस तरह से इस चीज़ से एसोसिएट हुई, इसके ऊपर पूरी एक स्टडी की जा सकती है इस जगह पर जा कर के। और जो मैं ऊपर ऊपर से बात कर रहा हूँ उसको बहुत डिटेल में देखा जा सकता है। बर्ड किस तरह से एसोसिएट होती है, कितने नंबर में एसोसिएट होती है, किस सीजन में आती है, डरती क्यों नहीं है या कब डरती है, इंसानों से डायरेक्टली एसोसिएट नहीं होती लेकिन ट्रैक्टर से हो जाती है। ये सारी बातें और, और बहुत सारी बायोलॉजिकल बातें इससे सीखी जा सकती है। तो यहाँ पर हमने बात करी कैसे Cattle Egret बन गई है Tractor Egret. तो आगे नेक्स्ट लेक्चर में और इंटरेस्टिंग बातों के साथ और साइंस फैक्ट के साथ मिलेंगे। Thank you बच्चों।